नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। फ्रेंड्स, इन दिनों गर्मियों का मौसम अब लास्ट होने को है और हम अपने गार्डन में कुछ न कुछ लगाते ही रहते हैं और कुछ ना कुछ ख़रीदते ही रहते हैं। तो आज मैं एक online shopping की वीडियो लेकर आई हूँ। online shopping मैंने की है adenium के पौधों की, तो वही इस वीडियो में लेकर मैं आई हूँ कि कैसे कैसे पौधे मैंने ख़रीदे हैं और कहाँ से ख़रीदे हैं और क्या प्राइस है इनका और सेलर कैसे हैं। और इनके अनबॉक्सिंग की वीडियो तो मैं दिखाऊंगी ही, साथ ही साथ कैसे मैंने इनको पॉट तैयार करके लगाया है वो भी इस वीडियो में दिखलाऊंगी दोस्तों। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी और अपने gardening पसंद करने वाले दोस्तों के साथ शेयर भी। बेल आइकन प्रेस करना भी मत भूलिएगा क्योंकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन उसी से मिलेगी। ये सब कुछ मैंने जो परचेज किए हैं वो सब हैं जिनको मैंने रिपोर्ट किया है। तो ये सब हमारे गार्डन में आए दिन लगा ही रहता है, कभी किसी पौधे की रिपोर्टिंग, कभी किसी पौधे की रिपोर्टिंग। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है वीडियो। adenium का सॉइल मिक्सचर मैं बताऊंगी और क्या-क्या केयर लेने चाहिए इन दिनों adenium में, वो भी मैं दिखलाऊंगी। तो आइए वीडियो को शुरू करें। Hello friends, welcome back to my channel. Friends, मैंने एक दो दिन पहले online shopping की थी, वो मेरे पास पार्सल आ गया है। तो ये सेलर हैं वेस्ट बंगाल के अनुराग रॉय, उन्हीं से मैंने ये पौधे परचेज किए हैं। तो मैंने कुछ दस पौधे मंगाए थे उनसे, जो कि कल आए हैं मेरे पास। तो उसी की अनबॉक्सिंग मैं दिखला रही हूँ दोस्तों। ये इस तरह से पैकिंग करके उन्होंने भेजा है और अच्छी पैकिंग है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये इसमें पूरा साफ फंगिसाइड पूरा रैप करके लगाया हुआ है पूरे पौधे में, तो फंगस लगने का भी डर नहीं है। ये बहुत ही अच्छे से इन्होंने पौधे भेजे हैं और कुल दस पौधे लेने पर उन्होंने एक पौधा एक्स्ट्रा दिया है। तो सभी की आईडी लिखी हुई है दोस्तों, और सभी एक से बढ़ के एक कलर हैं फ्लावर जो मेरे पास नहीं थे। adenium के नए नए कलर्स, नए नए फ्लोरेट्स के डिज़ाइन, तो इस तरह से तरह का मैंने शॉपिंग किया है और कुल दस पौधे मैंने मंगाए हैं। इसकी आईडी भी इसमें लिखी हुई है, तो इससे इनका कलर भी पता चल जाएगा। अब एक एक पौधे का, एक एक फूल का मैंने कलर अलग से मैं आप लोग को नहीं दिखलाऊंगी, लेकिन सभी एक से बढ़कर एक कलर है और कुल दस पौधे हैं और ये ग्यारहवां मेरा एक्स्ट्रा। तो इस तरह से मैंने साफ फंगिसाइड का पानी में मिलाकर बनाया है और उसी में मैंने इसको डिप कर दिया है, क्योंकि पौधे काफ़ी दूर से आते हैं और इनको कुछ रिफ्रेशमेंट तो ज़रूर चाहिए और पानी में जाने पर थोड़ा सा इनको पानी का ओवरटेक भी चाहिए। जो भी मुरझाए हुए, सूखे हुए होंगे वो भी पानी से रिवाइव हो जाएंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो इस तरह से मैंने इनको डिप करके छोड़ दिया है और अब मैं इसकी मिट्टी बनाऊंगी। तो मिट्टी में मैंने पहले से ही काउ डंग कंपोस्ट मिला के बोरी में भर के रखा हुआ रिचार्ज करके, तो वही मिट्टी मैंने ली है और करीब करीब 80 परसेंट मैंने वो मिट्टी ली है और 20 परसेंट मैंने सैंड फिर से मिला दिया है। मिट्टी मेरी पहले से ही भुरभुरी थी दोस्तों, लेकिन फिर भी मैंने 20 परसेंट सैंड मिलाया है adenium के लिए ख़ास। और इसमें कुछ मैं खाद भी मिलाऊंगी और वर्मी कंपोस्ट भी मैंने दस परसेंट इसमें मिलाया है, देखिए करीब करीब। और उसके अलावा भी और भी जो न्यूट्रिशन देने वाले जो खाद हैं वो सब भी मैं मिलाऊंगी। इसमें नीम खली केक पाउडर वो भी मिलाऊंगी, नीम नीम खली का पाउडर, एप्सम सॉल्ट एक चम्मच, सीवीड दो चम्मच और साफ फंगिसाइड तो पहले से ही इसमें रैप किया हुआ है ही है, इसलिए मैं उसको नहीं मिलाऊंगी। और एक बहुत ही ज़रूरी जो अर्जेंट चीज़ है उसको मैं मिलाऊंगी, वो है रॉक फॉस्फेट या बोन डस्ट या बोन बोन मिल। तो इस तरह का मिक्सचर मैं मिलाऊंगी। देखिए सीवीड के कुछ दाने हैं, करीब करीब दो चम्मच, एक चम्मच इप्सम सॉल्ट, करीब दो दो मुट्ठी ये नीम केक पाउडर का फर्टिलाइज़र है। और इस तरह से सब मैं इसको मिला लूँगी। और रॉक फॉस्फेट या बोन मिल या बोन डस्ट, इसको भी मैं करीब करीब दो चम्मच इसमें मिलाऊंगी, दो चम्मच या चार चम्मच इसमें मिला लें अगर ज़्यादा क्वांटिटी है तो, क्योंकि bone meal slow release fertiliser है और धीरे धीरे ये ऑर्गेनिक भी है और धीरे धीरे ये घुलता जाएगा और पौधे को न्यूट्रिशन मिलता जाएगा। तो इस तरह से मैंने मिक्सचर बनाया है, सॉइल मिक्सचर। adenium में बोन मिल का बहुत ही अच्छा ज़रूरी फर्टिलाइज़र माना जाता है, क्योंकि इस इसमें फास्फोरस होता है दोस्तों, और फास्फोरस पौधों के लिए बहुत ज़रूरी है, उसके ग्रोथ के लिए, उसके पौधों को मजबूती प्रदान करने के लिए। तो इस तरह से मैंने सभी कुछ मिला लिया है और अब इस मिट्टी को मैं मिलाऊंगी।
गमले मैंने कुछ फ्लैट रखे हैं, कुछ जो भी मेरे पास अभी अवेलेबल है, दो तीन गमले फ्लैट वाले अवेलेबल हैं तो मैं उसको ली हूँ। और मिक्सचर को पूरी अच्छे से मिला लें इस तरह से। और जो भी मैंने, मेरे मिट्टी के गमले अभी पड़े हुए थे उसी में मैंने लगाया है। adenium के लिए तो मैं फ्लैट गमले हमेशा से ही लेती हूँ और उसमें अच्छा चलता है क्योंकि उसमें पानी ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं होती है और उसका कॉडेक्स भी ऊपर की तरफ़ रहता है तो देखने में सुंदर लगता है। जड़ें इसकी ज़्यादा लंबी नहीं जाती हैं, इसलिए फ्लैट प्लांटर इसके लिए बहुत ही अच्छा होता है adenium के लिए। तो इस तरह से जितने भी होल थे मैंने उन पर गमले के टुकड़े, टूटे हुए टुकड़े रख दिए, दी हूँ और इस तरह से मैंने मिट्टी भर लिया है इसमें। और जो मेरे ओवल शेप के प्लांटर हैं या गोल वाले प्लांटर हैं, फ्लैट वाले, उसमें दो दो पौधे मैं लगा रही हूँ दोस्तों, क्योंकि पौधे अभी बहुत छोटे हैं, इनको ग्रोथ होने में टाइम लगेगा और इसमें ये अच्छे से चल जाते हैं। मैंने पहले भी लगाए हैं दो दो प्लांटर प्लांटर में दो दो पौधे तो अच्छे से ही चलते हैं adenium के पौधे। इनकी जड़ें जो है ज़्यादा ज़्यादा फैलती नहीं है, न लेटरल न वर्टिकल कहीं भी हॉरिजॉन्टल कहीं भी। तो इस तरह से आप दो दो पौधे लगा लें। या आपके पास जैसा प्लांटर है वैसा आप चुनाव करें प्लांटर का। लेकिन फ्लैट वाला प्लांटर मेरे हिसाब से अच्छा होता है, ज़्यादा डेप्थ की ज़रूरत नहीं होती है adenium में। ये सारे मेरे Obesum adenium है और इनकी थिकनेस भी बहुत ज़्यादा नहीं होती है। जब बहुत मैच्योर हो जाते हैं जब तब जाकर इनकी थिकनेस ज़्यादा होती है। अभी फ़िलहाल इनको चार पाँच साल लगेंगे थोड़ा कॉडेक्स मोटा होने में और बड़ा रूप लेने में। तो अभी मैं इनको इसी तरह से दो दो पौधे करके लगा लूँगी। और जितने भी गमले हैं मेरे मिट्टी के हैं उसमें मैं सभी को लगा लूँगी। देखिए छोटे छोटे गमले में भी एक एक प्लांट मैं लगाऊँगी और बाकी बचेगा जो सब एक साथ ही लगा दूँगी। फिर जब प्लांटर मुझे मिलेगा तब मैं इसको अलग करूँगी। तो इस तरह से मैंने सभी को लगा लिया है और अब बात बारी है वाटरिंग की। तो सभी में ये फास्ट साफ़ वाला पानी मैं उससे वाटरिंग करूँगी और अलग से भी मैं वाटरिंग कर दूँगी। पहली बार में पूरी अच्छे से थॉरोली वाटरिंग करें दोस्तों। उसके बाद आप दो चार दिन इसको छोड़ दें ऐसे ही। धीरे धीरे ये जड़ें अपनी जब फैलाने लगेगा तब इनको वाटरिंग की ज़रूरत होगी। और इन दिनों हमारे यहाँ बहुत मॉइस्चर है वातावरण में, तो मॉइस्चर होने से जल्दी पानी सूखता नहीं है। तो इस तरह से आप वाटरिंग कर लें सभी पौधों की। देखिए मैंने सभी को इस तरह से लगाया है। देखिए फ्लैट वाले में मैंने दो दो लगाए हैं और ये छोटे प्लांटर में मैंने एक एक लगाए हैं और एक गमला मेरा आठ इंची का था तो उसमें मैंने तीन प्लांट, तीन पौधे लगा दिए हैं।
ये देखिए पानी डालने से हिल गया है तो इसको मैं सपोर्ट दे दूँगी। तो इस तरह से आप भी अगर adenium की परचेजिंग करते हैं तो इस तरह से आप मिट्टी बना सकते हैं और उसको अपने पौधों को लगा सकते हैं। ये परफेक्ट सॉइल मिक्सचर है adenium के प्लांट के लिए। इससे पौधे अच्छे चलते हैं और प्लांट भी बहुत खुश रहता है। देखिए मैं जितने भी प्लांट इन्होंने भेजे हैं सभी हेल्दी हैं, सभी की पत्तियाँ काटी हुई हैं। तो इस तरह से मेरी online shopping बहुत ही अच्छी है। ये मुझे 150 का एक प्लांट इन्होंने दिया है और इस तरह से 10 पौधे के उन्होंने लिए हैं 1500। तो इस तरह का प्लांट अगर आपको मिले तो ज़रूर लें, काफ़ी हेल्दी हैं और किसी में कोई बीमारी नहीं है और न पत्ते गले सड़े हुए हैं, बहुत ही हेल्दी कंडीशन में मुझे मिला है। तो आज की वीडियो बस इतना ही दोस्तों, मैं अगले वीडियो में मिलती हूँ एक नए टॉपिक के साथ। उम्मीद है कि मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, online shopping अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के, के लिए happy gardening. Okay, bye bye my friends, thanks for watching. Okay, take care.